हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हूं आपका दोस्त prabal और एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं अपने चैनल darshanik bharat में। दोस्तों, आज का वीडियो डेकार्ट दर्शन पर आधारित है और ये डेकार्ट दर्शन में जो मन शरीर द्वैतवाद है उस पर आधारित है और ये परीक्षा के दृष्टिकोण से अति महत्वपूर्ण टॉपिक है। मन शरीर द्वैतवाद के साथ हमें इसकी आलोचना भी तैयार करनी है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने अब तक डेकार्ट दर्शन में क्या क्या पढ़ लिया है? डेकार्ट की दार्शनिक प्रणाली और संदेह की विधि, कोजिटो एर्गो सम पढ़ लिया, यानी कि मैं सोचता हूं अतः मैं हूं, और डेकार्ट का ईश्वर विचार भी हमने पढ़ लिया है। आज जो हम पढ़ेंगे वो है डेकार्ट दर्शन में मन शरीर का द्वैतवाद। तो द्वैतवाद हम समझें, मन शरीर का द्वैतवाद समझें, उससे पहले हम ये समझ लें कि द्वैतवाद यानी dualism होता क्या है। द्वैतवाद जो शब्द है या एक तत्ववाद या बहुतत्ववाद, ये शब्द जो हैं वो किससे जुड़े होते हैं? तत्वमीमांसा से। तो द्वैतवाद जो है वो यह मानता है, मैंने बताया था तत्वमीमांसा में हम किसकी बात करते हैं? मूल तत्व की, है ना, रियलिटी की बात करते हैं हम, जो मूल तत्व है उसकी बात करते हैं, ईश्वर की, आत्मा की, जगत की, विश्व की, इनकी हम तत्वमीमांसा में यानी मेटाफिजिक्स में बात करते हैं। तो द्वैतवाद जो होता है वो भी किससे संबंधित है? किसी दर्शन की तत्वमीमांसा से। और द्वैतवाद वह सिद्धांत है जो यह मानता है कि मूल तत्व जो है वो संख्या में कितने हैं? मूल तत्व संख्या में दो हैं, द्वैत यानी दो। ऐसे ही होता है एक तत्ववाद। एक तत्ववादी वे हैं जो मूल तत्व को संख्या में एक माने, जैसे कि वेदांत, अद्वैत वेदांत जो है, अद्वैत वेदांती जो हैं वो ब्रह्म को ही एकमात्र रियलिटी के रूप में, तत्व के रूप में स्वीकार करते हैं, अतः वे एक तत्ववादी हैं। और फिर होता है बहुतत्ववादी। बहुतत्ववादी जैसे कि जैन दर्शन, जैन दर्शन की तत्वमीमांसा जो है वो बहुतत्ववादी है, क्योंकि उसमें एक से अधिक तत्वों को मूल तत्व के रूप में, द्रव्य के रूप में स्वीकार किया गया है। तो यहाँ डेकार्ट जो है, डेकार्ट की तत्वमीमांसा भी कैसी है? द्वैतवादी, क्योंकि डेकार्ट यह मानते हैं कि इस जगत में केवल दो ही प्रकार के द्रव्य मौजूद हैं, वे हैं जड़ और चेतन।
ठीक है, तो जड़ और चेतन को ही ये डेकार्ट जो हैं वो द्रव्य मानते हैं। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे कि हमने सांख्य दर्शन हमारा अभी चल रहा था, तो उसमें भी प्रकृति और पुरुष को माना गया था, तो सांख्य जो है वो भी द्वैतवादी है। तो जैसे प्रकृति जड़ है वैसे ये जड़ तत्व को स्वीकार करते हैं, जैसे पुरुष चेतन है सांख्य का, वैसे ही ये चेतन तत्व को, चेतन द्रव्य को स्वीकार करते हैं। कौन? डेकार्ट। तो डेकार्ट का मानना है कि जगत में दो ही प्रकार की चीजें हैं, चित्त यानी चेतन और अचित यानी कि जड़। चित्त जैसे कि हमारी आत्मा या मन, और अचित जैसे कि हमारा ये शरीर। ठीक है, तो दो प्रकार के यही द्रव्य जो हैं वे जगत में हमें देखने को मिलते हैं। अब जो डेकार्ट हैं वो जगत के बारे में क्या कहते हैं, और द्रव्य यानी सब्सटेंस जो है वो जड़ और चेतन कहते हैं, दो द्रव्य हैं। लेकिन ये द्रव्य क्या है डेकार्ट के अनुसार और ये जगत क्या है? तो डेकार्ट ये कहते हैं, हम पहले ही पढ़ चुके हैं, विश्व मूलक तर्क पढ़ा था हमने ईश्वर विचार में, डेकार्ट का जो ईश्वर विचार था उसमें डेकार्ट ने यही तो माना है कि इस ब्रह्मांड की रचना, इस विश्व की रचना किसने की है? ईश्वर ने की है। तो जगत के रचनाकार के रूप में यानी जगत के निमित्त कारण के रूप में किसको मानते हैं डेकार्ट? ईश्वर को, कि इस जगत की रचना किसने की है? ईश्वर ने की है। ईश्वर कैसा है? पूर्ण है, अनंत है, सर्वशक्तिमान है, है ना, सर्वज्ञ है, ऐसा ईश्वर है। और ये ईश्वर पूर्ण है, अनंत है, सर्वशक्तिमान है, इसलिए ये कभी भी मिथ्या जगत की यानी झूठे जगत की तो ये रचना कर नहीं सकता। इसलिए ये जो रियलिटी हमारे सामने है, ये जो जगत है वो कैसा है? सत्य है। वो कैसा है? जगत सत्य है, क्योंकि इसकी रचना सच्चे ईश्वर ने की है। इसलिए ईश्वर अगर झूठे जगत की रचना करेगा तो स्वयं झूठा हो जाएगा, और वो फिर झूठे जगत की रचना करेगा क्यों? क्योंकि ईश्वर तो कैसा है? ईश्वर तो सच्चा है। तो वो किस प्रकार के, ये जो जगत है वो कैसा है? सत्य है। और ईश्वर इस जगत का निमित्त कारण है। तो इस जगत का उपादान कारण कौन है? यह प्रश्न यहां से उठ जाता है। जगत की रचना ईश्वर किस सामग्री से करता है? तो जगत की रचना के लिए जिस सामग्री की जरूरत होती है उसी को डेकार्ट ने क्या कहा है? द्रव्य कहा है। वही सब्सटेंस, यानी कि इस जगत की रचना सब्सटेंस से की गई है। अब डेकार्ट के दृष्टिकोण में द्रव्य क्या है? तो द्रव्य वह पदार्थ है जो अपने अस्तित्व के लिए किसी पर निर्भर ना हो, यानी जिसे किसी की अपेक्षा ना हो, जो कैसा हो? निरपेक्ष हो, ठीक है, यानी स्वतंत्र हो सबसे जो।
तो द्रव्य वह है जो अपने अस्तित्व के लिए किसी पर भी निर्भर नहीं करता। और डेकार्ट कहते हैं कि द्रव्य जो हैं वे संख्या में कितने हैं? द्रव्य तीन हैं। पहला द्रव्य है ईश्वर, दूसरा है चित्त और तीसरा है अचित। चित्त यानी चेतन, जैसे कि हमारी आत्मा या मन है ना, और अचित जैसे कि जो जड़ पदार्थ है वो बहुत सारे हैं, अचेतन पदार्थ जो है, है ना। तो अचेतन, चेतन और ईश्वर, ये तीन जो हैं, तीन द्रव्य हैं। ये तीन ऐसे द्रव्य हैं जो द्रव्य की श्रेणी में आते हैं। लेकिन आप अभी देखेंगे कि द्रव्य कायदे में कितने हैं? एक, लेकिन डेकार्ट तीन प्रकार के गिनाते हैं। अब ईश्वर जो है वो चेतन है। हमने पढ़ा था प्रयोजन मूलक तर्क में कि इस ब्रह्मांड में सब कुछ हम देखते हैं अपने चारों ओर, तो हम पाते हैं कि सारा कुछ कितना योजनाबद्ध है, है ना। सारा कुछ इतना व्यवस्थित है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, नदियां ऊंचे स्थान से नीचे स्थान की ओर ही जल लेके जाती हैं। तो ये सब कुछ इतना व्यवस्थित है कि इसे देखकर लगता है कि एक इसकी ये किसकी रचना है? एक किसी चेतन शक्ति की रचना है, ठीक है, जो बहुत ज़्यादा बुद्धिमान है, एक चेतन शक्ति की रचना। तो ईश्वर जो है वो चेतन है, जैसे कि हमारी आत्मा चेतन है। तो ईश्वर चेतन है और हमारा आत्मा या मन, डेकार्ट देखिए, डेकार्ट मन और आत्मा को दोनों को एक ही अर्थ में प्रयोग करते हैं। कोजिटो एर्गो सम, आत्मा की सत्ता कैसे सिद्ध होती है? चिंतन से, है ना। हमारी चिंतन शक्ति से आत्मा की सत्ता सिद्ध होती है। इसलिए जो डेकार्ट हैं वो मन और आत्मा को एक ही अर्थ में प्रयोग में लाते हैं। तो ईश्वर और हमारी आत्मा या मन जो है वो कैसे हैं? वो चित्त हैं। और ये शरीर हमारा और बाकी जो शेष जो कुछ बचता है इनको छोड़कर जो भी शेष बचता है वो सब क्या है, जिसमें हमारा शरीर भी शामिल है, वो सब कैसा है? अचित, यानी अचेतन द्रव्य है। तो आपने देखा कि मुख्य रूप से दो ही कैटेगरी बन गई, चित्त की और अचित की, है ना। चेतन और जड़, दो ही प्रकार की कैटेगरी यहाँ पे बन जाती हैं। आप यहाँ से देख सकते हो कि ये जो है वो यानी चित्त पदार्थ, यानी कि हमारी, जैसे कि हमारी आत्मा या हमारा मन और ईश्वर, ये चेतन है। ये कैसे हैं? चेतन। और ये जो अचित बचा शेष जो कुछ भी है, हमारा शरीर जिसमें शामिल है, वो सब कुछ कैसा है? अचेतन है। तो यहां पर चित्त और अचित ये दोनों ही द्रव्य जो हैं अपने अस्तित्व के लिए किस पर निर्भर करते हैं? ईश्वर पर निर्भर करते हैं। वैसे तो एक जगह ये क्या कहते हैं कि तीन द्रव्य हैं, ऊपर बताया कि तीन है, ईश्वर, चित्त और अचित, ये तीन द्रव्य हैं। लेकिन फिर बाद में क्या कहते हैं? बाद में कहते हैं कि चित्त और अचित दोनों ही द्रव्य जो हैं वो अपने अस्तित्व के लिए किस पर निर्भर करते हैं? ईश्वर पर निर्भर करते हैं। अब देखिए यहां पे क्या बात आई, अभी इन्होंने द्रव्य को जब परिभाषित किया था तो द्रव्य की परिभाषा क्या कही थी कि द्रव्य वह है जो किसी पर निर्भर ना करता हो, किसी पर आश्रित ना हो। लेकिन आप देख रहे हो कि चित्त और अचित यानी कि हमारा मन या आत्मा और हमारा शरीर, बाकी जो कुछ भी है, ये सब किस पे निर्भर करते हैं? ईश्वर पर, अपने अस्तित्व के लिए। तो अकेला कौन बचा द्रव्य के रूप में जो किसी पर आश्रित नहीं है? वो तो ईश्वर ही रहा ना केवल। एक ईश्वर ही ऐसा बचा जो सही अर्थ में द्रव्य कहलाएगा। क्या कहलाएगा? सही अर्थ में द्रव्य। तो इसलिए कैटेगरी बना दी कि निरपेक्ष, निरपेक्ष द्रव्य कौन है? ईश्वर है, क्योंकि ईश्वर किसी पर निर्भर नहीं करता। और है सापेक्ष द्रव्य। सापेक्ष द्रव्य कौन से हैं? चित और अचित, यानी जैसे कि चित हमारी मन या आत्मा और अचित जैसे कि हमारा शरीर, ये सब जो हैं वो ईश्वर पर निर्भर करते हैं। किस पर निर्भर करते हैं? ईश्वर पर। तो यानी कि हमारा मन, हमारी आत्मा, है ना, ये हमारा मन, हमारी आत्मा आदि ये जो है वो किस पर निर्भर कर रही है? ईश्वर पर। और ये जो हमारा शरीर है और बाकी की जो जड़ पदार्थ हैं वो भी किस पे निर्भर कर रहे हैं? ईश्वर पे। तो हम यहाँ से देख सकते हैं कि एक ईश्वर ही ऐसा बचता है जो किसी पर निर्भर नहीं करता। तो सही अर्थ में केवल ईश्वर ही द्रव्य है। ठीक है, कौन है? ईश्वर ही द्रव्य है केवल, और बाकी जो कुछ भी बचता है वो सब ईश्वर पर निर्भर कर रहे हैं। कौन? जैसे कि ये जड़, ये चेतन हमारी आत्मा या जो भी चित पदार्थ हैं वो भी, और अचित पदार्थ जो हैं जिसमें हमारा शरीर भी शामिल है वो भी। तो यदि जिस प्रकार की भी परिभाषा देते हैं, डेकार्ट ने जिस तरह से द्रव्य की परिभाषा दी है उस हिसाब से केवल और केवल एक ही द्रव्य होना चाहिए, जो कि आलोचना में बाद में जब इसकी आलोचना की जाती है तो ये बात शामिल की जाती है उसमें। एक जगह एक तरफ कहते हो आप कि तीन है, फिर दो पे आ जाते हो, फिर कहते हो कि ये जो चित और अचित हैं वो ईश्वर पर निर्भर कर रहे हैं। तो जब ईश्वर पर निर्भर कर रहे हैं तो इन्हें आप द्रव्य कैसे कह सकते हो? तो ये आलोचना का इसमें भाग बन जाएगा आगे जाके। ठीक है, तो यहां से हम देखते हैं कि दो प्रकार के हमें दो श्रेणियां मिल जाती हैं द्रव्य की, एक निरपेक्ष जो ईश्वर है और बाकी जो द्रव्य हैं चित और अचित, ये वो कैसे हैं? सापेक्ष, सापेक्ष द्रव्य। लेकिन फिर भी डेकार्ट ने इन्हें द्रव्य क्यों कहा? ये तो द्रव्य नहीं होने चाहिए कायदे में, क्योंकि ईश्वर पर निर्भर कर रहे हैं। कौन? चेतन और अचेतन द्रव्य जो हैं वो ईश्वर पर निर्भर कर रहे हैं, तो द्रव्य नहीं होने चाहिए। लेकिन फिर भी डेकार्ट ने इन्हें द्रव्य क्यों कहा है? क्योंकि द्रव्य तो वह है जो किसी पर आश्रित ना हो, और ये दोनों जो है, हमारा मन या आत्मा जो चित्त है और शरीर जो अचित है, ये ईश्वर पर निर्भर है, फिर भी इन्हें क्या कहा गया है कि ये द्रव्य हैं, सापेक्ष द्रव्य हैं। वो इसलिए तो डेकार्ट यहाँ पे ये कहते हैं कि इनको इसलिए द्रव्य की श्रेणी में रख लिया गया है क्योंकि ये केवल और केवल ईश्वर पर ही निर्भर करते हैं, ईश्वर के अतिरिक्त इनका ये किसी पर निर्भर नहीं करते हैं। समझ रहे हो? यहाँ तक कि ये एक दूसरे पर भी निर्भर नहीं करते, यानी कि चित्त अचित पर निर्भर नहीं करता, अचित चित्त पर अपने अस्तित्व के लिए निर्भर नहीं करता। तो ये एक दूसरे पर भी निर्भर नहीं करते, यानी कि इनमें से प्रत्येक जो है वो केवल और केवल ईश्वर पर निर्भर करता है अपने अस्तित्व के लिए। तो ईश्वर को इसीलिए क्या कह दिया गया है? निरपेक्ष तत्व। तो यहाँ एक ईश्वर जो है वो निरपेक्ष हो गया और ये जो है वो कैसा हो गए? सापेक्ष द्रव्य की श्रेणी में रख दिए जाते हैं। एक बार हम यहाँ पे रिव्यू ले लेते हैं कि निरपेक्ष कौन है। निरपेक्ष द्रव्य की श्रेणी में केवल ईश्वर आते हैं, क्योंकि ईश्वर जो है वो किसी पर आश्रित नहीं है, पूरी तरह से स्वतंत्र है। ठीक है, तो ईश्वर निरपेक्ष द्रव्य है। और सापेक्ष द्रव्य कौन से हैं? जो बचा, यानी हमारी आत्मा यानी कि चेतन पदार्थ वो, और अचित जो है वो, यानी चित्त और अचित दोनों प्रकार का जो द्रव्य है वो कैसा है? सापेक्ष द्रव्य, क्योंकि ये ईश्वर के अतिरिक्त किसी पर निर्भर नहीं करता, इन्हें इसलिए द्रव्य की श्रेणी में रख दिया गया और इनके आगे लगा दिया गया सापेक्ष, यानी जिसे किसी की अपेक्षा हो। अपेक्षा किसकी है? ईश्वर की। तो ये ईश्वर पर निर्भर करते हैं, इसलिए इन्हें कह दिया सापेक्ष द्रव्य। लेकिन डेकार्ट अंतिम रूप से तीन द्रव्य गिनाते हैं वैसे तो, लेकिन अंतिम रूप से दो ही प्रकार के द्रव्य जो हैं वो मानते हैं, स्वीकार करते हैं। कहते हैं कि दो ही प्रकार के द्रव्यों की सत्ता है, वो है चित्त और अचित। चित्त द्रव्य में ईश्वर और हमारी आत्मा आ जाती है, और अचित द्रव्य में कौन आ जाता है? अचित द्रव्य में आ जाता है हमारा शरीर और बाकी का ये जगत, जड़ जगत। तो अब यहां पर यह हो गया उनका dwaitwad, ठीक है, कि उन्होंने बता दिया कि दो प्रकार की चीजें ही हैं, कि एक चित्त है और एक अचित है। अब हम चित्त और अचित को छोड़कर हम बात करेंगे आत्मा की और शरीर की, क्योंकि मन और शरीर का ही यहां हमें dwaitwad जो है वो दिखाना है। ठीक है, तो हम पहले ये देख लेते हैं कि हमारा जो मन है यानी कि जो चित्त है, चित्त पदार्थ जो है मन यानी आत्मा हमारी, और हमारा जो शरीर है यानी कि जो जड़ पदार्थ है यानी कि अचित पदार्थ जो है वो, इन दोनों में अंतर क्या है। देखो, हम मन से चिंतन कर सकते हैं लेकिन शरीर चिंतन में भाग नहीं ले सकता। शरीर तो नहीं चिंतन करता, मन से चिंतन होता है यानी आत्मा से। ठीक है, दूसरा, शरीर विस्तार पा सकता है लेकिन परंतु जो मन है उसमें विस्तार नहीं हो सकता।
ठीक है, ऐसे ही मन जो है वो कैसा है, चेतन है, और शरीर जो कैसा है वो कैसा है, जड़ है, अचेतन है। ठीक है, तो हम देखते हैं कि इनमें क्या है, मन में और शरीर में अंतर है, बहुत सारे अंतर है। ये दोनों कैसे हैं, एक दूसरे के विरोधी हैं गुणों में, है ना। एक सबसे बड़ा विरोध तो यही है इनमें कि एक चित है और एक अचित है। मन चित है और शरीर जो है वो अचित है। तो ये पूरी तरह से स्वभाव में एक दूसरे से विपरीत है बिल्कुल। जैसे कि स्वभाव में कौन विपरीत थे सांख्य दर्शन में, प्रकृति और पुरुष एक दूसरे से परस्पर विरोधी हैं। वैसे ही यहाँ पर ये मन हमारा यानी शरीर, आत्मा और हमारा ये शरीर, ये भी दोनों पूरी तरह से एक दूसरे के कैसे हैं, विरोधी हैं। लेकिन जब हम किसी मनुष्य को देखते हैं तो देखकर बहुत आश्चर्य होता है कि मनुष्य में चिंतन भी होता है, मनुष्य सोच भी सकता है और उसका शरीर भी बच्चा होता है, बड़ा हो जाता है, उसमें विस्तार भी होता है। ऐसा क्यों होता है मनुष्य के साथ? क्योंकि मनुष्य में चित पदार्थ भी होता है यानी आत्मा भी होती है, और अचित पदार्थ भी होता है यानी शरीर भी होता है। तो विस्तार शरीर का होता है और चिंतन जो है, चिंतन की प्रक्रिया किससे होती है, उसके अंदर आत्मा से। लेकिन आश्चर्य कहाँ पे होता है? आश्चर्य ये होता है देखकर कि ये जो चित्त है वो और अचित पदार्थ, जब मनुष्य को देखते हैं तो ये चित्त और अचित दोनों एक दूसरे के साथ हमें देखने को मिल जाते हैं, जबकि दोनों विरोधी हैं। तो ये एक दूसरे से संबंधित कैसे हैं, इनमें कैसे संबंध स्थापित हो जाता है? हम जब सोचते हैं कि हमारा मन करता है, ये दोनों एक दूसरे के, जो मन है हमारा यानी आत्मा जो है हमारी वो, और हमारा ये जो जड़ शरीर है वो, एक दूसरे के साथ सामंजस्य बना के रखते हैं, एक दूसरे के साथ सपोर्ट करते हैं एक दूसरे को। अगर हमें पानी प्यास लगती है तो हमारा मन कहता है कि पानी पीना चाहिए, तो मन जो है वो आदेश करता है शरीर के हाथों को, तो हाथ गिलास उठा के पानी पी लेता है। तो मन ने आदेश किया और हाथ ने, शरीर ने उस काम को पूरा किया, है ना। तो इस प्रकार से ये दोनों एक दूसरे के साथ बड़े सामंजस्य में कैसे रह लेते हैं, जबकि ये दोनों कैसे हैं, स्वभाव में एक दूसरे के विरोधी हैं, है ना। तो इन विरोधियों का संबंध कैसे बन जाता है? तो बिल्कुल विपरीत स्वभाव वाली चीजों का पारस्परिक इतना बढ़िया संबंध जो है वो कैसे बन जाता है? तो ये संबंध जो है वो किस प्रकार स्थापित होता है, इसको समझें। उससे पहले हम एक बात यहाँ समझा दें आपको कि ये मन शरीर का द्वैतवाद जो हम पढ़ रहे हैं, ये केवल मन शरीर के द्वैतवाद तक ही सीमित नहीं है, क्योंकि यहाँ मन जो है वो कैसा है, चित्त, और शरीर जो कैसा है वो है अचित। तो ये चित्त और अचित पदार्थ का भी द्वैतवाद है। साथ ही चित्त निरपेक्ष और सापेक्ष द्रव्य का भी ये द्वैतवाद है। साथ ही ये चिंतन और विस्तार जो गुण है उनका भी द्वैतवाद है। साथ ही ये परस्पर स्वतंत्र, जो एक दूसरे से स्वतंत्र है, चित्त और अचित एक दूसरे से स्वतंत्र है, ईश्वर पर लेकिन निर्भर है।
तो पारस्परिक रूप से स्वतंत्र और विरोधी तत्वों का भी ये द्वैतवाद है। तो इसके एक से अधिक अर्थ हो सकते हैं मन और शरीर के द्वैतवाद के। तो हम यहाँ पे ये समझने का प्रयास करेंगे कि जो मन है हमारा वो, यानी हमारी आत्मा जो है वो, और हमारा जो शरीर, ये परस्पर चित और अचित होकर, यानी परस्पर विरोधी पदार्थ होने के बाद, विरोधी द्रव्य होने के बाद भी ये एक दूसरे के साथ संबंध किस प्रकार से स्थापित कर लेते हैं एक मानव के शरीर में। ठीक है, तो <clears throat> हम पहले इस संबंध को समझते हैं कि संबंध होता भी है मन और शरीर में या नहीं। देखो, शरीर और मन में पूरा संबंध होता है, बढ़िया एकदम। शरीर को क्रिया करने के लिए कौन आदेश देता है? कोई भी काम करने के लिए हमारे शरीर को आदेश मन ही देता है। पानी पीना होता है तो मन में ये चीज़ विचार आता है कि पानी पीना चाहिए, तो हाथ जो है उसके लिए प्रयास में जुट जाते हैं। तो शरीर को क्रिया करने के लिए हमारा मन आदेशित करता है। मन उदास होता है यदि, तो उसका शरीर पर पूरा प्रभाव पड़ता है। हम देखते हैं कि जो विचलित रहते हैं जो लोग मन से, उनका शरीर जो है वो कमज़ोर होता जाता है, तो शरीर पर उसका सीधा प्रभाव पड़ता है या तबीयत खराब हो जाती है। तो मन के परेशान होने से शरीर पे उसका प्रभाव साफ साफ दिखाई देता है, हमें प्रत्यक्ष होता है उसका। और साथ ही शरीर को कष्ट होने पर मन में भी पीड़ा होती है, यदि चोट लग जाए तो दर्द होता है मन में भी, है ना। तो हम देखते हैं कि शरीर का आत्मा से यानी मन से, और मन का शरीर से, इन दोनों से एक दूसरे का क्या है, अच्छा वाला एक बढ़िया संबंध बना हुआ है। जबकि ये दोनों कैसे हैं, एक दूसरे के बिल्कुल विरोधी, स्वभाव में एक दूसरे से बिल्कुल भिन्न, और बल्कि भिन्न भी कैसे कि एक दूसरे का विरोध करने वाले गुण धारण करते हैं। तो डेकार्ट जो है मन की यानी आत्मा की और इस शरीर के इस पारस्परिक संबंध को समझाने के लिए दो चीजों का सहारा लेते हैं। नंबर एक, पिनियल ग्रंथि। पिनियल ग्रंथि हमारे दिमाग में पाई जाने वाली एक ग्रंथि होती है, और क्रिया प्रतिक्रियावाद यानी क्रिया प्रतिक्रिया का जो सिद्धांत है, या इसे अंतरक्रियावाद भी कहते हैं, उस सिद्धांत का सहारा लेते हैं। तो दो चीजों का इसमें सहारा लेते हैं वे इस बात को समझाने के लिए कि शरीर और मन यानी हमारी आत्मा, ये दोनों एक दूसरे के साथ सामंजस्य स्थापित करके किस प्रकार रह लेते हैं, इनके बीच संबंध जो है वो किस प्रकार बनता है, एक की क्रिया पे दूसरा कैसे जवाब देता है, है ना। इस चीज को समझाने के लिए पिनियल ग्रंथि और क्रिया प्रतिक्रियावाद या अंतरक्रियावाद का सहारा लेते हैं। तो सबसे पहले आप पिनियल ग्रंथि को ही देख लो। ये आपका मस्तिष्क है और उसमें आपको ये जो है वो पिनियल ग्रंथि मस्तिष्क के अंदर आपको दिख रही होगी, ये है पिनियल ग्लैंड, ठीक है ना, एक अंतःस्रावी ग्रंथि है। तो इसका सहारा लेते हैं कौन? डेकार्ट। क्या समझाने के लिए? मन और यानी कि मन यानी आत्मा और शरीर के द्वैतवाद यानी कि पारस्परिक संबंध को समझाने के लिए इसका वे सहारा लेते हैं। तो वे क्या कहते हैं? वे कहते हैं कि यद्यपि जो हमारी आत्मा है, ठीक है, जो हमारी आत्मा है वो पूरे शरीर में व्याप्त रहती है, पूरे शरीर में। जैसे किसी कमरे में, बंद कमरे में यदि हम बल्ब जलाते हैं, है ना, तो उसका प्रकाश पूरे कमरे में फैल जाता है। उसी प्रकार आत्मा जो है वो सिर से लेकर पैर तक सभी अंगों में निवास करती है, ठीक है। लेकिन ये मुख्य रूप से कहाँ रहती है? हमारे मस्तिष्क में पाई जाने वाली एक ग्रंथि में आत्मा हमारी जो है। एक तरफ ये देखो विरोधाभास वाली बात हो गई, एक तरफ कह रहे हैं कि पूरे शरीर में निवास करती है और फिर ये भी कह रहे हैं कि ये पिनियल ग्रंथि में मुख्य रूप से रहती है। ये आलोचना का हिस्सा है इसकी, ठीक है, आलोचना में इसका प्रयोग किया जाएगा। तो पिनियल ग्रंथि में मुख्य रूप से ये निवास करती है। ये कहते हैं कि पूरे शरीर में है लेकिन पिनियल ग्रंथि में मुख्य रूप से निवास करती है। जब इंद्रियों द्वारा कोई बाह्य संवेदन प्राप्त होता है, जैसे कि कोई हमें स्पर्श करे, तो इसमें कौन सी इंद्रिय सक्रिय हो जाएगी? त्वचा। हमारी त्वचा से स्पर्श हमें प्राप्त होगा और यहां से तंत्रिका तंत्र जो है हमारा, उसके माध्यम से ये सूचना स्पर्श की, जो स्पर्श हुआ हाथ पर, इसकी सूचना कहां तक पहुंचेगी? पिनियल ग्रंथि तक, ठीक है। तो जैसे ही संवेदन होगा किसी प्रकार का भी, किसी भी हमारी इंद्री में, आंख से देख के, नाक से सूंघ के, ठीक है, या त्वचा द्वारा स्पर्श से, किसी प्रकार का यदि इंद्रियों को संवेदन प्राप्त होता है तो उसकी सूचना तुरंत तंत्रिका तंत्र के माध्यम से, सही है, कहाँ पहुंचा दी जाती है? पिनियल ग्रंथि तक। तो तंत्रिका तंत्र में जो जैविक शक्ति विकसित होती है संवेदन के कारण, वो जैविक शक्ति जो है सूचना को स्पर्श हुआ है, इस सूचना को लेकर पिनियल ग्रंथि तक पहुंचती है। और पिनियल ग्रंथि पर पहुंचने के बाद पिनियल ग्रंथि में कौन रहता है? अभी बताया, पिनियल ग्रंथि में रहती है आत्मा, ठीक है, हमारा मन। तो पिनियल ग्रंथि में जो सूचना लेके आई है जैविक शक्ति, जब वो पहुंचती है तो पिनियल ग्रंथि जो होती है वो कैसी हो जाती है? गतिशील हो जाती है। गतिशील होने के बाद पिनियल ग्रंथि में बैठी है आत्मा, उस आत्मा को धक्का लगता है, यानी संवेदन जो है वो आत्मा तक पहुंच जाता है। तो आत्मा को जब धक्का लगता है तो आत्मा जो है वो कैसी हो जाती है? सक्रिय हो जाती है। और आत्मा इस संवेदन के उत्तर में एक प्रतिक्रिया देती है। तो समझ रहे हो आप, स्पर्श यानी एक क्रिया से, शुरू हुआ। अब आत्मा जो है, जो संवेदन आत्मा को प्राप्त हुए है ना, उसका अब संवेदन का प्रत्युत्तर देती है। ये प्रत्युत्तर जो होता है फिर तंत्रिका तंत्र के माध्यम से होता हुआ शरीर के जिस भाग के लिए वो सूचना पहुंचाती है कि जैसे थप्पड़ मारना है, स्पर्श अगर किसी ने टच किया और मारना है थप्पड़, ऐसा अगर हो, ऐसा आपका मन करे तो इसकी सूचना दूसरे सीधे हाथ तक पहुंचाई जाएगी। कौन पहुंचाएगा? आत्मा। इस सूचना को आत्मा जो है वो तंत्रिका तंत्र के माध्यम से दूसरे हाथ तक ये सूचना पहुंचा देगी कि तुम्हें ये क्रिया करनी है, यानी कि एक थप्पड़ लगाना है। तो वह इस सूचना को दूसरे अंग तक पहुंचा देती है। तो यहां पे आपने देखा क्रिया के बदले क्या हुई? प्रतिक्रिया। क्रिया कहां से शुरू हुई? क्रिया शुरू हुई स्पर्श से, और आत्मा ने उसकी पिनियल ग्रंथि के माध्यम से आत्मा ने उसकी प्रतिक्रिया दी और शरीर ने फिर उसके अकॉर्डिंग काम किया। तो आपने ये देखा कि क्रिया के बदले प्रतिक्रिया हुई है, किसके माध्यम से? पिनियल ग्रंथि के माध्यम से। तो यही जो सिद्धांत है वो है क्रिया प्रतिक्रिया का सिद्धांत या अंतःक्रिया का सिद्धांत। भौतिकी में क्रिया प्रतिक्रिया का जो सिद्धांत है वो ये कहता है कि प्रत्येक क्रिया के बराबर और विपरीत प्रतिक्रिया होती है। तो यहाँ पर भी अगर हम दर्शन में इसको लेते हैं तो ऐसे कह सकते हैं कि प्रत्येक क्रिया की कोई ना कोई प्रतिक्रिया जरूर होती है, और ये जो क्रिया हुई थी इस क्रिया की प्रतिक्रिया भी आत्मा ने दी। तो अब ये दोनों विरोधी चीजें और परस्पर भिन्न चीजें हैं। हमारा जो चेतन आत्मा है वो और ये जड़ शरीर जो है वो, लेकिन दोनों मिलकर एक यंत्र की तरह कितना अच्छे से काम करते हैं, है ना। तो ये दोनों भिन्न है लेकिन दोनों एक दूसरे के साथ बड़े सामंजस्य में काम करते हैं और क्रिया प्रतिक्रिया के साथ रिस्पॉन्स करते हैं एक दूसरे को। तो इस बात को डेकार्ट जो है घोड़ा और घुड़सवार के उदाहरण से समझाते हैं। घोड़े पे बैठा घुड़सवार जिस ओर इशारा करता है घोड़ा उस ओर मुड़ जाता है, जंप लगाने को कहता है तो जंप लगा देता है। तो घुड़सवार और घोड़ा दोनों एक साथ मिलकर चलते हैं, एक लय में, एक सामंजस्य बना के, है ना। और जबकि है क्या, एक मनुष्य एक घोड़ा है, दोनों तो भिन्न चीजें हैं, लेकिन जब दोनों साथ में होते हैं तो उनमें बहुत ही अच्छा एक सामंजस्य होता है। तो ऐसे ही हमारे आत्मा का या मन का और हमारे शरीर का जो है वो सामंजस्य होता है, ठीक है। और ये सामंजस्य जो बनता है, जो क्रिया प्रतिक्रिया होती है, वो किस माध्यम से होती है? पिनियल ग्रंथि के माध्यम से, ठीक है। तो इस प्रकार से जो संबंध स्थापित होता है वो कैसे होता है? वो आत्मा और शरीर के बीच जो संबंध स्थापित होता है पिनियल ग्रंथि और अंतरक्रियावाद के कारण संभव हो पाता है। अब जैसे कि ये शरीर है, शरीर में कोई क्रिया होती है तो उसकी सूचना तंत्रिका तंत्र द्वारा पिनियल ग्रंथि तक पहुंचाई जाएगी। पिनियल ग्रंथि में बैठी है आत्मा, वो आत्मा जो है उस पर कुछ प्रतिक्रिया देगी और वो प्रतिक्रिया जो है वो तंत्रिका तंत्र जो है हमारा उसके माध्यम से शरीर के जिस भी भाग तक पहुंचानी है वो वहां तक पहुंचा दी जाएगी और शरीर जो है उसी हिसाब से क्रिया कर देगा। तो प्रतिक्रिया और क्रिया ये दोनों रेस्पॉन्स में होती हैं एक दूसरे के। तो हम देखते हैं कि शरीर और आत्मा या मन जो है वो एक दूसरे के साथ बहुत ही सामंजस्यपूर्ण संबंध बना के रह पाते हैं, जबकि ये दोनों कैसे हैं, विरोधी हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। इसकी आलोचना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगा। यदि वीडियो आपको अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट करके बताएं, और यदि आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें। देखने के लिए आप सभी का बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।